जलेबी, समोसे, पकोडे, आलू टिकीन, सब की इंगलिश को लेकर आप बड़े कन्फ्यूज रहते हैं न कि जलेबी की इंगलिश क्या होगी, समोसे की इंगलिश क्या होगी, तो आज सब का समाधान हो गया, इस वीडियो में आज जो सीखने वाले हैं, आप इन्ही स्वीट् में हर तरीके से आज आप सीख जाएंगे तो विडियो को पूरा जरूर से देखेगा वेल्कम टू विद्या साम आई नेम इस कंचन लेट्स बेगे अपर फॉर्स वान इस पुलाव या फिर टैरी जो चावल से बनता है इसे बोलेगे पिलाफ लाफ या फिर कैसरोल एक सडावरनेक्षट बहता या भूरता मैश मैश्च या फिर पूरे पूरे नेक्ष पापड़ इसक Aa को नहीं पता होगे इसे बोलते हैं पॉपड़न, समोसा, रिसोल, रिसोल या फिर सेवरी स्तफ पेस्ट्री, सेवरी स्तफ पेस्ट्री, Next is जलेबी, फ़नल केक, फ़नल केक, Next पकॉड़े, बारिश में खाने में बड़ा मजाता है, फ्रिटर्स, Next is sticky इसे आप बोल सकते हैं cutlets Next is kachori इसे आप बोलेंगे pie या फिर आप इसे बोल सकते हैं pastry Next is khasta kachori तो आप इसे बोलिए crusty savory pastries Next is gulaab jamun deep fried milk balls in syrup deep fried milk balls in syrup Next is ghee ghee को English में बोलते हैं clarified butter Next is malpua pancake अगला है gulgula मतलब उबाली हुई पकोरी जो तेल में नहीं पानी में बोल करते हैं dumpling next is golgappé golgappé क्योंकि Indian dish ही है तो इसे golgappas बोलते हैं English में अगर इसे English में translate करने की कोशिस करें तो है Indian watery balls watery balls Indian नहीं भी लगा है तो भी चलेगा Next is आलू की टिक्की potato cake potato cake या फिर potato cutlet potato cutlet Next is kebab cutlet cutlet next is उत्तपम उत्तपम को बोलेंगे rice pancakes rice pancakes नेक्स्ट इस दलिया gruel gruel दही दही को आप जानते हैं कर्ड बोलते हैं और साथी साथ इसे योगर्ट भी बोलते हैं योगर्ट अगला है रायता mixed vegetables in curd mixed vegetables in curd अगला है पनीर पनीर को बोलते हैं cottage cheese cottage cheese अगला है मलाई cream cream अगला है लस्सी churned curd churned curd क्योंकि ये मत के बनती है इसलिए इसे churned curd बोलते हैं next is छाच या फिर मठा buttermilk buttermilk या फिर whey अगला है हलवा या फिर खीर दोनों अलग-अलग dishes हैं लेकिन English में दोनों का एक ही नाम है pudding pudding चावल की खीर rice pudding next is खिचडी cereal cereal साबू दाने की खीर या फिर साबू दाने का हलवा दोनों को बोलेंगे sego pudding sego pudding अगला है सेवई सेवई को बोलते हैं vermicelli next is पोहा या फिर चिवड़ा flattened rice flattened rice या फिर beaten rice beaten rice next is रोटी रोटी को English में कई तरीके से बोला जाता है एक तो आप बोल सकते हैं bread दूसरा आप बोल सकते हैं चपाती तीसरा आप बोल सकते हैं puffed bread क्योंकि ये फूला हुआ होता है puffed होता है puffed bread अब अगला है पराठा तो पराठा फूला हुआ नहीं होता इसे आप बोल सकते हैं flat bread flat bread क्योंकि ये चिप्टा होता है या फिर layered bread layered bread क्योंकि इसमें layer होती है ठीक है अगला है रबडी, रबडी को बोले स्क्रेप्ड क्रीम पुडिंग, अगला है वड़ा, मुंबई की जान इसे बोलते हैं, क्रोकेट, या फिर सेवरी डोनट, सेवरी डोनट, अगला है अचार, पिकल, अगला है चटनी, सॉस, सॉस, अगला है सलाद, सैलेड, अगला है रस, रस को इंगलिश में सूप बोलते हैं, या फिर ब्रॉथ, एक और रस होता है, जो थोड़ा गाढ़ा होता है, उसे आप बोलेंगे ग्रेवी, ग्रेवी, अगला है घोल, किसी भी चीज़ का घोल, जैसे कि डोसा बनाने के लिए घोल त अंडे की भुरजी, स्क्रांबल्ड एग, अब बोलते हैं, असल में वो इंगलिश वर्डी है और वो कहलाता है ओमलेट, ओमलेट, नेक्सट इस कड़ी, जिसे इंगलिश में बोलेंगे करी, करी, नेक्सट इस सूजी का हलवा, सेमोलीन पुडिंग, सेमोलीन नाम जैसा लिखोली, सेमुलीना पुडिंग, नेक्ट इस दमालू, पटाटोज इन थिक ग्रेवी, नेक्ट इस मतर पनीर, जो कि मुझे भी बहुत पसंद है, कॉटेज चीज आड पी करी, कॉटेज चीज आड पी करी, तो आज का कॉच्छन यह रहा आपके सामने, इसकी इंग्लिश फ और साथ ही साथ इतना रिक्वेस्ट करूँगे आपसे, किसे खूब शेयर कीजिए, बहुत सारी वोकाप्स लेकर आ रही हूँ आपके लिए, आगे आने मारे वीडियो उसको जरूर से देखेगा, see you soon in the next one, take care.